जय माता दी गाइस, कैसी हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे, माता रानी सबको खुश रखें। सो गाइस, पिछले ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि माँ सिद्धार्थी माता मंदिर हम लोग पहुँच गए थे और आगे का ब्लॉग आप लोगों के साथ नहीं शेयर किए थे। और यहाँ पर आज हम जमा कर रहे हैं भिक्षा, जो पूरा दिसंबर का महीना और चौदह जनवरी तक हमने भिक्षा मांगा। और ये तो माँ भगवती का भंडारा होने वाला है, यानी बीस जनवरी को। और आप लोग हमारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग बहुत ही किस्मत वाले हो, आप लोग भी जुड़े हुए हो और अक्सर हमारे ब्लॉग में माँ भगवती के दर्शन करते रहते हो। तो यहाँ पर हमारी एक मानता है कि जब तक हमारा जीवन रहेगा, जब तक हमारे हाथ पैर चलेंगे, तो घर घर जा कर के हमको इस तरीके से भिक्षा मांगना है। और माँ भगवती तो सबको देने वाली है। माता रानी तो भक्तों की परीक्षा लेती है, जैसे कि हमारी परीक्षा माता रानी लिया था कि देखते हैं शोभा रानी कितनी दूर दूर जाती है और भिक्षा मांग करके लाती है। और जहाँ भी जाते हैं हमारी बहनें खुशी खुशी हमको भिक्षा देती हैं। तो उन लोगों का भी सौभाग्य है कि उन लोगों के घरों से थोड़ी थोड़ी ये भिक्षा आती है और यहाँ भंडारे में लगती है। सो गाइस, हमारे मायके से भी भिक्षा आई हुई। इस बार तो हम मायके नहीं जा पाए हैं। हर बार हम मायके निकल जाते थे ठंडियों में तो वहाँ से भी भिक्षा आ जाती थी। लेकिन कोई बात नहीं है, जितनी भी हमारी मायके की फैमिली है, यानी हमारी बहुएँ हैं, सभी लोगों ने फ़ोन से ही कह दिया था कि बुआ आप हमारी तरफ से भिक्षा जमा कर दीजिएगा और बाद में आपको मनी दी जाएगी। तो आप लोगों को उन लोगों के नाम भी बता देते हैं। तो जैसे कि हमारी बड़ी बहू है विनीत का बहू, उन्होंने कहा, गीतांजलि बहू ने कहा, और वंदना बहू ने कहा, ज्योति की मम्मी ने कहा, बिट्टू की मम्मी ने खुद भेज दिया था क्योंकि हमारी सासू माँ पछौहा धाम गई थी तो उनकी तरफ से भिक्षा आ गई थी। बड़ी वाली दीदी ने हमारी कहा कि शोभा भिक्षा जमा कर देना। तो काफ़ी दूर दूर से सब लोगों का सहयोग भंडारे में आता है और हम तो यही कहेंगे कि माँ भगवती सभी की इच्छा पूरी करना। और हमारी बेटी रुचि भी दो साल से भिक्षा मांग करके जमा करती हैं और इन लोगों का सबका बहुत ही बड़ा सौभाग्य है। और हमारी यूट्यूब फैमिली आप लोगों का भी बहुत ही बड़ा सौभाग्य है जो आप लोग हमसे जुड़े हुए हो। और जो यूट्यूब की तरफ से आता है वो भी माँ भगवती के भिक्षे में यानी भंडारे में यहाँ पर जमा होता है। तो आज हम ना तीनों चुन्नू मुन्नू को भी ले आए थे। हमने कहा यहाँ ना जब काफ़ी भिक्षा हो जाती है ना तो टाइम भी लगता है गिनती करने में, इसीलिए ना चुन्नू मुन्नू को ले आए हैं। तो आज ना आराम से गिनती कर रहे हैं और गिनती करने के बाद ना लिखते भी जा रहे हैं। तो यहाँ हम लखनऊ से भी यानी जितनी हमारी बहनें हर साल मांगते हैं, ये कार्य करते हुए ना हमको बाईस साल हो गए।
और बहुत ही भाव से सभी लोग भिक्षा देते हैं और माँ भगवती का हम लोग खुशी खुशी से यानी जन्म दिवस मनाते हैं। देखिए हम सब लोग कितने किस्मत वाले हैं, यानी अपना बर्थडे और अपने बच्चों का बर्थडे, अपने फैमिली का बर्थडे तो सभी कोई करता है, लेकिन हम माँ भगवती का, हम सब बहनें और जितने भी भक्त हैं कितनी दूर दूर से आते हैं और 20 जनवरी को धूमधाम से हम माँ भगवती का बर्थडे दिवस मनाते हैं, क्योंकि 20 जनवरी को ही हमारे गुरुजी ने माता रानी का स्थापना दिवस यहाँ पर हुआ था तेलीबाग में। अक्सर आप लोग हमारे ब्लॉक में माँ भगवती के दर्शन करते हो और जितनी भी हमारी बहनें हैं जहाँ जहाँ हम जाते हैं भिक्षा लेकर के आते हैं तो पूरा डेढ़ महीने ये भिक्षा वाला कार हमारा चलता है। और माँ भगवती की ऐसी कृपा रहती है कि चाय पी कर के जाते हैं, जहाँ जहाँ जाते हैं सभी लोग इतने भाव से कुछ ना कुछ हमको खिलाते पिलाते भी रहते हैं। तो वैसे तो भोजन तो नहीं करते हैं, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत अपना फलाहार लेते रहते हैं। लेकिन पहले जब हम भिक्षा मांगते थे ना तो कहीं भी कुछ भी नहीं खाते थे, बाहर से यानी गेट के बाहर से ही भिक्षा मांग लेते थे, आवाज़ करते थे कि बहन हमको भिक्षा दे दो, तो हमारी बहनें हमको भाव से भिक्षा दे देती थी। लेकिन अब तो हमारे गुरुजी ने हमको आदेश दे दिया है, अब घर के अंदर हम एंट्री कर लेते, आराम से बैठते हैं और चाय पानी लेते, इसके बाद भिक्षा लेकर के फिर चलते हैं। तो हम आ गए ऊपर और आज हमारी गुरु माँ क्या बना रही हैं, यहाँ पर मेवे वाले लड्डू बना रही हैं, तो हमको दी हैं आदेश।
भिक्षा जमा करने के बाद ना हम लोग आ गए थे गुरु माता से मिलने के लिए और यहाँ पर गुरु माता बना रही लड्डू, तो हम लोगों ने गाय इतने लड्डू बांध लिया है और बहन ला रही है सीरा यानी चाशनी गर्मा करके गुड़ की, तो डाल करके बस ये अपने काम कर लेते हैं।
कौशल से डालो बिटिया।
वही गुरु माता कह रहे बिटिया अच्छा की आ गई हो, और ये भी हमारे अपने काम हो गए। हमने कहा गुरु माता ये तो हमारा सौभाग्य है कि आपके यहाँ कुछ करने को हमको मिल गया। <laughs> हाँ, रुचि ना तीनों बंदरों को समोसे दे करके गई हैं, तो वही तीनों बंदर ना नीचे समोसे खा रहे हैं। हाँ, सोंठ गरी के लड्डू हैं गुरु माता।
हमारी गुरु माता ना लड्डू ये बहुत ही टेस्टी बनाती हैं और गुरु माता ने ना मेवे को घी में भून करके और इसको मिक्सर में पीस करके इसमें आटा गाइस बिल्कुल नहीं, आपस में हम सब बहनें बातें भी करते जा रहे हैं कि 20 जनवरी बहुत ही पास में आ गई है और यहाँ पर धूमधाम से चल रही है तैयारियाँ। थोड़ी थोड़ी ना चाशनी डाल करके मेवे में और ऐसे करके हम बांधते जा रहे हैं और चाशनी ही बहुत अच्छी गुरु माता ने बनाया था, लड्डू भी हमारे बहुत ही अच्छे से बन रहे हैं। तो गाइस जल्दी बनवा लेते हैं लड्डू, इसके बाद ही हम यहाँ से जाएंगे। यानी माँ भगवती का भवन नए तीन मंजिल का बना हुआ है और ऊपर के भवन में यानी हम लड्डू बना रहे थे और आ गए हम अब मंदिर। अब चल रहे हैं जल्दी गुरुजी से लेते हैं आदेश और यहाँ से निकल रहे हैं। हमारी रुचि बिटिया तो चली गई थी और ये तीनों लोग बंदर लोग ना समोसे खा करके बाहर हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, तो ये भी आ गए थे, बाहर खड़े हुए हैं, तो जल्दी यहाँ से निकल रहे हैं।
दो मिनट ये भी काम कर लो। अब
थोड़ी समय के लिए ना हम लोग रजनीखंड वाले मकान में भी आ गए थे। हमने कहा शाम का समय है, लाइट वगैरह ऑन कर देते हैं और बच्चे हम सब लोग साथ में हैं। बच्चों का कहना है पापा मार्केट चलिए, कुछ लेना भी है, क्योंकि तेलीबाग के मार्केट में ना इतनी भीड़ थी शाम के समय, तो वहाँ पर हम लोग बिल्कुल नहीं रुके हुए हैं। सो गाइस हम लोग आए हुए हैं यहाँ पर बंगला बाज़ार की शॉप में, यानी बच्चों को टीवी वगैरह देखना था। इस समय ना इन लोगों के दिमाग में भूत सवार है कि हमको टीवी लेना है। अब देखिए कब हमारे घर में, यानी टीवी तो है लेकिन बड़ी टीवी नहीं है, और यहाँ पर ये लोग क्या लेकर के आ गए हैं तो ये लोग खुद आप लोगों के साथ शेयर करेंगे क्या लेकर के आए हुए हैं।
मनी दे के गई थी तो हमने उससे पिज़्ज़ा पार्टी की है। आइए आप लोग भी हमारे साथ पिज़्ज़ा पार्टी।
क्या?
गाइस आप लोग भी आ जाइए और हमारे साथ
एक एक्सचेंज।
ये
खाइए।
रुचि दीदी की मनी से आज पिज्जा पार्टी हो रही है, क्यों?
नहीं कोई नहीं दूँगा।
पार्टी हो रही है हाँ।
इसी तरह रोज रुचि दीदी को बुलाते रहा करो, ठीक है?
रोज बढ़िया आए हमको कुछ वापस दें।
बहुत पहले दे दी है।
हमारा पैसा रहा है हमारा पैसा रहा है।
सो गाइस ये ब्लॉग है पंद्रह जनवरी का, यानी जिस दिन हमने मनाया है मकर संक्रांति, और हमारी बहनें आप लोगों ने भी बनाया होगा। तो नहाने के बाद हमने यहाँ पर दान निकाल दिया है, यानी चावल में ही मूंग की दाल हमने मिक्स कर दिया है। इसके बाद हमने नमक है, काले तिल के लड्डू है, फल है, दक्षिणा है और निकाल करके रख दिए हैं। बच्चा पार्टी भी अभी स्नान ध्यान कर रहे हैं। थोड़ी थोड़ी ना इन लोगों को गंगा जल दे दिए हैं और काले तिल दे दिए हैं। काले तिल को शरीर में लगा करके हर हर गंगे बोल करके स्नान करना है। वैसे तो अगर पास में गंगा मैया हो तो क्या पूछना है, जैसे कि हमारी बड़ी वाली दीदी गंगा जी के एकदम से किनारे ही है, यानी गंगा स्नान उन्होंने किया होगा। हमारी तरफ से भी हमारी दीदी ने डुबकी लगा लिया होगा। कोशिश तो हमने बहुत किया कि हमको भी जाना चाहिए गंगा स्नान के लिए, बट बस यही है कि बच्चों की स्कूल की छुट्टी नहीं थी और पतिदेव को ऑफिस से छुट्टी नहीं थी, इसी वजह से हम लोग गंगा स्नान के लिए नहीं जा पाए हैं। तो यहाँ पर कर लेते हैं भोले बाबा की पूजा। इसके बाद चल रहे हैं मंदिर के लिए। तो थाली हमने सजा लिया है और आज का मौसम ना थोड़ी सी खिला खिला है क्योंकि कोहरा नहीं था। सो गाइस अब हम आ गए हैं मंदिर और यहाँ पर पहले करते हैं गणेश भगवान की पूजा, राम जी की पूजा, माता रानी की पूजा, भोले बाबा के आप लोग भी दर्शन करिए, हम भी कर रहे हैं। पंडित जी आ गए हैं तो आरती होने लगी थी, आप लोग भी
से आ गए और आप लोगों को भी मकर संक्रांति खिचड़ी की बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी यूट्यूब फैमिली को। और बाहर में इतनी तेज़ हवा चल रही, इतनी ठंडी है कि पूछे नहीं, एकदम से ना कानों से ना सांस सांस जैसे निकल रहा है।
मंदिर में ना हमको थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लग गया क्योंकि ना आरती शुरू हो गई थी और जब आरती होने लगे ना मंदिर में हो कहीं भी हो तो आरती छोड़ करके जाना नहीं चाहिए। तो भोले बाबा की आरती हुई, राम जी की हुई और माता जी की हुई, बजरंग बली की हुई ना, इसलिए थोड़ा टाइम लग गया। तो बच्चे भी आज छुट्टी में हैं तो अब जा रहे हैं। वैसे तो सुबह हमने पतिदेव के लिए बनाया सब्जी, रोटी, खिचड़ी। सुबह सात बजे उनको ऑफिस जाना था, आज ना उनकी मतलब उनके ऑफिस की छुट्टी नहीं थी इसलिए उनको भी जाना पड़ गया। जल्दी हम भी सब बच्चों के लिए और अपने लिए सबके बनाते हैं खिचड़ी। सो गाइस आप लोग भी आइए। मनु क्या है, मंकी आ गया क्या? उनको भी खिचड़ी खिला दो, सुबह की रखी हुई है।
सुबह हमने जो खिचड़ी बनाया था ना, वो खिचड़ी हमने निकाल लिया था भगवान जी के लिए। तो मैया रानी का, कान्हा जी का, पहले यहाँ पर हमने खिचड़ी का भोग लगा दिया। इसके बाद हमने रख दिया है भगोने में पानी। भगोने का पानी अच्छे से गर्म हो रहा है। हम धुल लेते हैं खिचड़ी, क्योंकि हम बनाएँगे भगोने में ही खिचड़ी। सुबह तो हमने कुकर में बनाया था, क्योंकि सुबह हमको बहुत ही जल्दी खिचड़ी बना करके इनको खिलाना था, इसीलिए कुकर में बनाना पड़ा। वैसे ना भगोने में बनाएँगे ना तो थोड़ी सी ना हमारी खिली खिली सी खिचड़ी बनेगी, एकदम से वैसी वाली खिचड़ी नहीं बनेगी। तो यहाँ पर हमने खिचड़ी डाल भी दिया और आराम से हमारी खिचड़ी पक रही है। बच्चे भी नहा करके रेडी हो रहे हैं, कह रहे माँ आज कुछ नए कपड़े पहनना है ना। तो वैसे हमको मायके की अपनी याद आ गई कि जब हम लोग ना बचपन में, क्योंकि हम लोग ना जब छोटे थे ना तो ऐसे ही अम्मा से पूछा करते थे कि अम्मा खिचड़ी वाले दिन नए कपड़े पहने जाते हैं ना, तो वही बात हमको भी याद आ गई अपने मायके की।
माता दी गाइस, हैप्पी मकर संक्रांति। और गाइस मैं रेडी होके जा रहा हूँ मंदिर। और गाइस आज मेरे को ये देना है पंडित जी को वहाँ पे।
हाँ, खिचड़ी का दान दे करके आई, पंडित जी के पैर छू के आइए, भोले बाबा को में जल चढ़ा करके आइए, जाइए खिचड़ी पक रही, ठीक है, जाइए बेटा टीका लगवा, नहीं टीका जरूर लगा लेना बजरंगबली का, ठीक।
खिचड़ी का। खिचड़ी नहीं मैं खाऊं। हाँ ठीक।
आज के दिन मैगी नहीं खाया जाता, खिचड़ी खाई जाती, जाइए जाइए।
मम्मी मैं।
तो यहाँ पर हमारी खिली खिली खिचड़ी पक गई है, तो आप लोग भी आ जाइए। चलिए सब लोग खाते हैं खिचड़ी। और खिचड़ी के तीन यार कौन है, यानी घी, अचार और है दही। तो यहाँ पर हमने चटनी निकाल लिया था। चलते हैं ऊपर के हॉल में, बच्चे भी आ गए थे मंदिर से, सबको पहले खिलाते हैं, इसके बाद हम भी खाते हैं।
आ जाइए, गर्मा गर्म चाय है और काली तिली के लड्डू है, खिचड़ी है, आप लोग भी खाइए, हम लोग भी जा रहे हैं खाने।
खिचड़ी खाने के बाद ना इतनी तेज़ ठंडी लगी थी तो हम दोनों लोग लग गए हैं देवरानी जेठानी काम में। तो मीना लगा रही हैं झाड़ू, स्टैंड वगैरह हम अच्छे से यहाँ पर साफ़ कर लेते हैं। और थोड़ी सी ना वीडियो को हमने फास्ट कर दिया था क्योंकि काफ़ी लंबा ब्लॉक हो जाता। तो यहाँ पर अपने कामों में लगे, वैसे भी ठंडियों में अगर काम में लगे रहो तो ठंडी कम लगती है। अभी धूप बाहर बिल्कुल नहीं निकली है तो हम मीना से बोल रहे हैं कि ये सब अंदर के काम कर लेते हैं, क्योंकि सुबह से वाले काम नहीं हो पाए थे, बच्चे यहाँ पर सो रहे थे और जब बच्चे नहाने में लग गए थे तभी हम सोच रहे थे कि पहले काम कर लेते हैं। इसके बाद हमने सोचा आराम से आज त्यौहार को पहले खिचड़ी बनाते हैं, खाते हैं, इसके बाद ही काम करते हैं। तो काफ़ी
ये कालीन है जो नीचे फर्श में पड़ी रहती है। तो सासू माँ की तैयारी चल रही थी ना, तो इसमें आटा दाल इतना पड़ा हुआ था। तो पहले हमने सोचा इसको झाड़ू से अच्छे से साफ़ कर देते हैं, लेकिन फिर झाड़ू से नहीं साफ़ हो रहा था तो इसमें पानी डाल करके अच्छे से ना झाड़ू से ब्रश से इसको साफ़ कर देते हैं। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं धुलाई। मीना हॉल में लगा रही पोछा। इसको अच्छे से धुलने के बाद ना तो इसको टांग देते हैं तो इसका पानी निकल जाएगा। इसके बाद हम जा रहे हैं ले आते हैं मलाई, क्योंकि एक हफ्ते की हमारी मलाई भी रखी हुई थी और थोड़ी सी हमने मेहंदी भी भिगो करके रख दिया है, क्योंकि आज है ना अपने केसों में लगाना है। केस काला तो लगाते थे, लेकिन केस काला से ना इतने बाल झड़ते हैं। हमारी बहनें आप लोग कुछ बताइएगा कि ठंडियों में हम क्या लगाएं। वैसे तो मेहंदी लगाने की इच्छा नहीं थी, लेकिन थोड़ी थोड़ी धूप निकल आई थी तो यहाँ पर हमने लगा भी लिया है। मलाई भी अपनी मथ लेते हैं।
हाँ।
ये पता है वहाँ जा रहा उतरे
गाइस देखिए हेलीकॉप्टर जा रहे हैं।
फिर
आ रही हैं।
हमने मक्खन भी निकाल लिया और टाइम ना चार बज गए थे। हम सोच रहे हैं जा रहे हैं मेहंदी धुल लेते हैं, क्योंकि शाम को अगर धुलेंगे ना तो ठंडी भी लग जाएगी और वैसे भी गर्म पानी से तो कभी भी अपने केस नहीं धुलना चाहिए। तो ये सब अपने काम कर लेते हैं। और रजनीखंड वाले मकान में यानी बहन आ गई थी, फ़ोन कर रही थी कि बहन आ जाओ मकान दिखा दो, तो हम मनु दोनों लोग वहीं जा रहे हैं। और चल धूप ना तेज़ वाली नहीं थी, कपड़े भी हमारे बिल्कुल नहीं सूखे हैं, तो जितने गीले कपड़े उनको भी लेकर के चलते हैं। एक हफ्ते पहले नए बहन मकान देख करके गई थी तो इनको मकान बहुत ही पसंद आया। तो यहाँ पर छोटी सी माता रानी की प्रतिमा भी ले आई थी और इंडक्शन वगैरह ले आई थी। अभी ज़्यादा कुछ सामान यहाँ पर नहीं लाई हैं। और इंडक्शन में इन्होंने बना लिया यहाँ पर रवे का हलवा और मैया रानी का भोग भी लगा रहे हैं। तो इन्होंने मंगा लिया था लड्डू, छेने के रसगुल्ला। आप बोल रहे थे कि पंडित जी बोले कि आज ही का मुहूर्त बहुत ही अच्छा है क्योंकि सोमवार का दिन था और मकर संक्रांति थी, तो ये हमको भी बोली। और वैसे तो हमको ऐसे ही अचानक ही आना हो गया, हमने सोचा भी नहीं था कि मतलब हम भी इनके यहाँ शामिल हो जाएंगे, लेकिन वो बोली कि आपको अब प्रसाद लेकर के ही जाना है। और यहाँ पर मनु हम सब लोग प्रसाद भी ग्रहण कर रहे हैं, मैया रानी की आरती भी कर लिए और सबसे मिलकर के इतनी खुशी हो रही है। तो यहाँ से बस हम लोग अब निकल रहे हैं। सो गाइस इस ब्लॉग को एंड भी करना चाहते हैं। ब्लॉग पसंद आए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। जय माता दी गाइस।